हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज है सिक्स्थ ऑफ दिसंबर 2022 और डे है ट्यूसडे। तो दो तीन दिन से जो वो मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो वो डिस्कस नहीं कर पाया। बहुत सारे बच्चों ने जो वो पर्सनली मुझे जो वो मैसेज भी किया, कॉल भी की एक दो ने कि आप जो वो वीडियो नहीं आ रही है। जैसे हम 2019 के जो वो सात आठ पार्ट में जो वो शायद थर्टी फोर या थर्टी फाइव क्वेश्चन तक जो वो डिस्कस कर चुका है 2019 का प्रीवियस ईयर का पेपर। हम लोग इसको जो वो डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन बीच में जो वो मुझे एक शादी में जो वो जाना पड़ा तो वहाँ पर जो वो फिर भी मैंने जो वो कोशिश की है, sainik_school का तो मैं नहीं बना पाया, लेकिन कोशिश की है मैंने जो वो आपको एक नया टॉपिक जो वो समझाने की। तो अगर आपने पिछले दो दिन की जो वीडियो है जिसमें कि जो वो मैंने एक पावर से रिलेटेड, पावर का जो कंसेप्ट है, जैसे कि इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। देखिए अगर आप फिफ्थ क्लास में हैं या आप जो वो एट्थ क्लास में जो वो है तो sainik_school, नवोदय स्कूल, तो आप जो वो इन वीडियो को पूरा देखा करिए, क्योंकि फिफ्थ क्लास से रिलेटेड जो वो जब भी हम क्वेश्चन कोई डिस्कस करते हैं तो वो एट्थ क्लास वालों को भी आना चाहिए, क्योंकि अगर आपको फिफ्थ वाले का जो बेस है वो नहीं पता है तो आप जो वो एट्थ क्लास का जो मैथ्स है वो नहीं कर पाएंगे। इसलिए जो वो आपको इस सभी जो वो टॉपिक देखने हैं। जैसे पिछले ही कल जो वो हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था कि इक्विलेटरल ट्रायंगल है कोई, तो इसके अंदर अगर सर्कल है कोई, तो यहाँ पे जो वो इसके जो भी इससे रिलेटेड इक्विलेटरल ट्रायंगल से रिलेटेड क्या क्या आपसे पूछा जा सकता है वो हमने जो वो डिस्कस किया था। तो एक तो वो पार्ट जो वो हमने डिस्कस किया था शायद पिछले ही कल। एक क्वेश्चन मैंने पावर से रिलेटेड बताया था कि पावर का क्या कंसेप्ट हो, जैसे थ्री की पावर में थ्री है, आ, या मैं कुछ और ब्लैक से लिखते हैं, जैसे थ्री की पावर में थ्री है, फिर ब्रैकेट है और यहाँ पे टू है, तो इसका आंसर जो वो अलग आने वाला है, जबकि जो वो थ्री की पावर टू और यहाँ पे थ्री है, ठीक है, इसका आंसर अलग आने वाला है। तो आप बोलेंगे कि थ्री टू जा सिक्स है, थ्री की पावर सिक्स, पर ये जो वो ऐसे नहीं होगा, यहाँ पे टू टू जा फोर, टू जा एट, तो यहाँ पे थ्री की पावर एट जो वो यहाँ पे होगा। तो ये हमने जो वो डिटेल में डिस्कस किया था कि ऐसा आ, क्यों होता है। तो अगर आपने वो वाले पार्ट दो नहीं देखे हैं तो वो जो वो आप देख लीजिए। तो आज हम फिर से जो वो स्टार्ट करने वाले हैं, शायद पार्ट जो वो टेन तो आ चुका है, ये जो वो शायद पार्ट इलेवन होगा। आप देख लीजिएगा कौन सा पार्ट आपने जो वो देखा है, कौन सा नहीं देखा है। हम लोग जो वो सीक्वेंस वाइज चल रहे हैं, हमने बीच में जो वो कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ा है। ये जो वो सेट सी है 2019 ऑल इंडिया sainik_school entrance examination। सबसे पहले हम लोग जो वो डिस्कस कर रहे हैं मैथमेटिक्स, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर को देखते हैं। पहले थर्टी फोर कौन सा है, ट्वेंटी नाइन है, थर्टी है, थर्टी वन है, आम से भरी टोकरी है, तो ये तो हमने कर लिया था। थर्टी फोर कौन सी, yes thirty four question number था। देखिए यहाँ पे थर्टी फोर में बोला था कि which of the following two digit number when added to twenty seven get reversed. तो इसने बोला था कि कौन सा टू डिजिट का नंबर है जिसमें जो वो ट्वेंटी सेवन ऐड करके जो वो, वो रिवर्स हो जाता है, मतलब कि वो जो वो क्या हो जाएगा, सेवेंटी टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने कर लिया था और इसका आंसर जो वो मेरे ख्याल से शायद फोर्टी सेवन आया था, ठीक है, क्योंकि फोर्टी सेवन ब्लैक रेड से लिखते हैं, फोर्टी सेवन में जो वो ट्वेंटी सेवन प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन और सॉरी फोर्टी कितना है, ट्वेंटी सेवन है और यहाँ पे फोर्टी सेवन है, तो यहाँ पे हो जाएगा सेवन और सेवन फोर्टीन और एक आगे फॉरवर्ड हो गया कैरी टू फोर और टू हो गया सिक्स और सेवन, सेवेंटी फोर आ गया। देखिए फोर्टी सेवन और सेवेंटी फोर रिवर्स हो गया ना ये, तो forty seven will be the right answer. ये हमने डिस्कस कर लिया था लास्ट टाइम। तो चलिए फिर अगले क्वेश्चन पर आते हैं, जो कि आज वाले जो क्वेश्चन है वो जो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और वो क्वेश्चन जो वो आपके अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी भी कर रहे हैं तो अभी आपके लिए जो वो ये बेस बनाने का जो वो काम करेंगे, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव से स्टार्ट करते हैं। मैं इस कैमरे को यहाँ से हटा देता हूँ। यस, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Radha, the ratio of income to expenditure of Radha is seven ratio five if she save two thousand a month, what is her annual income. तो हिंदी में देखिए ये बोल रहा है कि राधा है कोई लड़की, ठीक है, उसका जो व्यय है मतलब कि जो खर्चा है उसका, ठीक है, सॉरी आय और व्यय, आय का मतलब है कि वो कितना कमाती है, ठीक है, इनकम कितनी है उसकी, और व्यय का मतलब है कि उसका कितना खर्चा है। जैसे मान लो मैं जो वो मान लो दो हज़ार जो वो कमाता हूँ, ठीक है, और मेरा खर्चा जो वो एक हज़ार है, तो एक हज़ार बच जाता होगा, एक हज़ार सेविंग्स होगी, ठीक है। तो यहाँ से जो एक फार्मूला भी निकल के आ गया कि जो हमारी एक्सपेंडिचर है अगर उसको जो वो निकालना हो तो हमारा आंसर बन जाएगा। देखिए एक्सपेंडिचर मतलब कि खर्चा कितना हुआ, तो खर्चा कितना होगा, खर्चा कैसे निकालेंगे हम लोग, खर्चा निकालेंगे जो भी इनकम है उसमें से माइनस कर दो सेविंग्स, वो हमारा खर्चा है, या उल्टा बोल दो सेविंग्स अगर निकालनी है तो जो वो इनकम में से जो वो जो भी खर्चा आपने किया आ, वो जो वो माइनस कर दो, ठीक है। तो यहाँ से आप समझ रहे होंगे कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो इसने जो बोला कि राधा है उसका जो भी आय है इनकम और जो खर्चा है उसका व्यय, उसका जो रेशो है वो दी गई है, तो सेवन रेशो फाइव दिया है, मतलब कि अगर वो जो वो सात हज़ार कमाती है तो उसमें से पाँच हज़ार जो उसका आ, उसका क्या है, खर्चा है, ठीक है। अभी इसने बोला कि अगर वो महीने में दो हज़ार बचाती है, अभी यहाँ पे इसने जो वो नंबर दे दिया हमें कि दो हज़ार जो वो महीने में बचता है, तो इसने बोला उसकी सालाना आय जो वो कितनी है, वो जो वो साल में कितनी कमाती है। अब देखिए यहाँ ध्यान से सुनिए, यहाँ पे सालाना पूछा है, सालाना मतलब एक पूरे साल का, ठीक है, एक पूरे साल का जब वो यहाँ पे इसने पूछ के रखा है। अब देखिए इसको जो वो कैसे सॉल्व किया जाए, बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि साल का कितना होगा, ठीक है। दो हज़ार जो वो हर महीने बच रहा है, अगर मैं बोलूँ दो हज़ार जो वो हर महीने वो बचा रही है तो बारह महीने का जो वो एक ईयर होता है, तो दो हज़ार एक महीने का, बारह का हो गया बारह को मल्टीप्लाई कर दो दो से ट्वेंटी फोर हो जाएगा, तीन जीरो इसमें साथ में चिपका दो, ट्वेंटी फोर थाउजेंड जो वो उसका साल का जो वो सेविंग्स है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड उसकी साल की सेविंग्स है, ठीक है। अब देखिए, अब हमने जो वो यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो हम इक्वेशन बनाएंगे एक, ठीक है। आ, तो एक जो वो आप पहले तो आ, जो भी जैसे इसने जो वो क्या दिया है, सेवन रेशो फाइव दिया है, मतलब कि इनकम टू एक्सपेंडिचर है, इनकम जो उसने कमाया, एक्सपेंडिचर जो उसका खर्चा है, इनकम टू एक्सपेंडिचर, ध्यान दीजिए यहाँ पे इनकम टू एक्सपेंडिचर। तो इसने फिर पूछा क्या है, इसने पूछा what is her annual income, तो एनुअल इनकम जो वो हमने निकालनी है। तो अगर मैं इसके <coughs> सॉरी, अगर मैं इसको ऐसे बोलूँ कि सेवन रेशो फाइव का मतलब होता है सेवन अपॉन फाइव, तो ठीक है सेवन अपॉन फाइव ही होता है, ठीक है। तो अगर मैं इस साइड जो वो भी जो वो रेशो में लिखूँ तो हमने जो वो निकालना है कि उसकी एनुअल इनकम कितनी है। तो क्योंकि हमने यहाँ पे सेवन जो वो एनुअल इनकम ही तो लिखी है, क्योंकि ये रेशो में है, रेशो में तो कुछ भी होता है। तो एनुअल इनकम को जो वो मैंने मान लिया एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे जो फाइव है ये क्या है हमारा, ये जो वो हमारा जो एक्सपेंडिचर है, खर्चा है वो है। तो एक्सपेंडिचर जो वो कैसे निकलेगा, एक्सपेंडिचर निकलेगा जब हम जो वो जो भी हमारी एनुअल इनकम है, मतलब एक्स जो वो हमने मान ली है, उसमें से माइनस करेंगे हम लोग क्या, उसमें से माइनस करेंगे जो हमारी सेविंग्स है। तो सेविंग्स पूरी साल की यहाँ पे डालना पड़ेगी ट्वेंटी फोर थाउजेंड जो हमने अभी निकाली। तो मतलब कि जो सेविंग्स है वो है x minus twenty four thousand, ठीक है। तो हमारी जो वो रेशो में जो वो एक इक्वेशन बन चुकी है, आपको यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू जैसे निकलेगी, एक्स हमने मान माना था क्या, एनुअल इनकम, ठीक है, तो साल की जो इनकम है उसकी, तो वो जो वो यहाँ पे कैलकुलेट करके आएगी। तो मैं जो वो यहाँ पे ही मल्टीप्लाई कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे सिंपली हो गया five multiply x, five x हो गया, क्रॉस में मल्टीप्लाई होता है, और सेवन को इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे, इक्वल टू के इस साइड चला गया, सेवन जब एक्स के साथ हुआ तो सेवन एक्स हो गया, और माइनस ट्वेंटी फोर को सेवन से करेंगे आ, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर सेवन जा एट, और यहाँ पे आ जाएगा सिक्स एट सिक्स वन, ठीक है। तो वन सिक्स और तीन जीरो और लगा लो इसके साथ, तो ए आ गया यहाँ पे सेवन से मल्टीप्लाई करके। अब अगर मैं इसको ऐसे देखूँ कि सेवन इस साइड गया तो फाइव एक्स में से सेवन एक्स माइनस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो माइनस का क्या बचा, माइनस का one sixty eight zero zero triple zero बचा। अब आप ध्यान से देखिए, देखिए यहाँ पे कि फाइव में फाइव एक्स में से सेवन एक्स माइनस होगा तो हमारे पास दो एक्स बचेगा, लेकिन वो बचेगा माइनस का। और यहाँ पे आप देखेंगे तो माइनस वाला ही नंबर है, तो हमारे पास जो वो जो भी आया वो आ जाएगा लास्ट में कि माइनस टू एक्स और इक्वल टू माइनस का one sixty eight zero zero तीन जीरो थी, ठीक है। तो माइनस से माइनस तो कैंसिल हो गया और एक्स की वैल्यू आ जाएगी one sixty eight thousand upon two, तो टू से डिवाइड करिए आपका आंसर आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से एटी फोर थाउजेंड जो मुझे लग रहा है, एटी फोर को जो वो अगर मैं टू से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये हो जाएगा फोर टू जा एट, एट एट टू जा सिक्सटीन, वन सिक्सटी एट, ठीक है। तो ऐसे काट दिया मैंने एटी फोर से, ठीक है, एटी फोर थाउजेंड। तो eighty four thousand will be the right answer, X की वैल्यू आ गई एटी फोर थाउजेंड। तो कुछ इस तरह से जो आपको करना था। इसका आ, क्या जो वो ट्रिक हमने फॉलो किया, हमने क्या किया यहाँ पे कि इनकम और एक्सपेंडिचर की रेशो जो वो दी थी सेवन अपॉन फाइव, ठीक है। हमारे से पूछी थी एनुअल इनकम, उसको मान लिया हमने एक्स, और जो यहाँ पे पाँच है वो जो वो एक्सपेंडिचर है, तो एक्स में से क्या माइनस करेंगे, जो सेविंग्स है, सेविंग्स आई हमारी पूरी साल की चौबीस हज़ार, बस इसको सॉल्व किया क्रॉस में और हमारा आंसर एक्स की वैल्यू आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, एक आयताकार आकार की लॉन की लंबाई, the ratio of the length to breadth of rectangular lawn, ठीक है। तो इसने बोला है जो रेक्टेंगल है उसका जो भी लेंथ और ब्रेड्थ है, ठीक है, तो लेंथ जो वो उसकी रिस्पेक्टिव थ्री रेशो फाइव है, मतलब कि थ्री जो वो लेंथ है और फाइव जो वो उसकी ब्रेड्थ है, ठीक है। <clears throat> इसने बोला कि उसमें बाड़ लगाना है, ठीक है, उसको फेंसिंग करनी है, तो इट कॉस्ट, उसकी कॉस्ट दे रखी है thirty two hundred to fence it at the rate of two a metre, ठीक है, रुपीज़ टू मीटर होगा यहाँ पे, ठीक है, टू रुपीज़ प्रति मीटर, हर एक मीटर के लिए टू रुपीज़ जो वो यहाँ पे लोन को विकसित करने पर जो वो, फिर इसने क्या बोला यहाँ पे कि ट्वेंटी रुपीज़ पर वर्ग मीटर की दर से कितना खर्चा आएगा, बोला ट्वेंटी रुपीज़ प्रति वर्ग मीटर की दर से कितना खर्चा आएगा। ये काफ़ी खतरनाक वाला क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन बहुत ईजी है। तो सबसे पहले तो इस क्वेश्चन में जो वो यहाँ पे हम लोग जो वो कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले तो यहाँ पे लिखा है दो रुपीज़ प्रति मीटर की दर से, ठीक है, इसका क्या मतलब देखिए, it cost rupees thirty two hundred to fence it at the rate of two rupees per a metre, ठीक है। तो तो अगर हम इसको ऐसे देखें कि थ्री हंड्रेड मतलब कि थर्टी टू हंड्रेड या three thousand two hundred metre में जो वो कितना होगा। देखिए अगर मैं बोलूँ कि टू मीटर को यहाँ पे लिख दिया वन, ठीक है, तो एक मीटर के लिए आ जाएगा यहाँ पे वन अपॉइंट टू हो जाएगा, ठीक है, हाफ हो गया। तो अगर मैं देखूँ कि थर्टी टू मीटर के लिए जो वो कितना हो जाएगा, one upon two multiply by thirty two hundred, ठीक है, तो ये कट गया टू से सिक्सटीन आ गया यहाँ पे सिक्सटीन हंड्रेड, तो यहाँ पे सिक्सटीन हंड्रेड आ गया, ठीक है। अब आपको जो वो यहाँ पे थ्री रेसो फाइव दी है उसकी याद रखना है आपको सिक्सटीन हंड्रेड आ रहा है, ठीक है। अब आपको जो वो पता है इसने जो लेंथ और ब्रेड्थ दे दिया है थ्री रेसो फाइव, तो अगर ये तो रेसो में है तो हमने मान लिया three x ratio five x, ठीक है। तो ये जो एक्स है वो सेम हो रहेगा, आपको पता है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन के बारे में आपने पढ़ा होगा। अ, अगर मैं, क्योंकि हमें जो वो पैरामीटर देखना है, तो अगर मैं पैरामीटर देखूं तो टू लेंथ प्लस ब्रेड्थ होता है, तो लेंथ और ब्रेड्थ जो वो हमारे पास आ गई three x plus five x, तो यहाँ पे मैं सीधा ही एट एक्स क्यों ना लिख दूँ, ठीक है, एट एक्स और ए हमारा आ गया है अभी सिक्सटीन हंड्रेड, ठीक है, सिक्सटीन हंड्रेड आ गया। और अगर मैं इसको आगे सॉल्व करूँ तो ए जो वो बन जाएगा यहाँ पे ए टू जा sixteen, sixteen x equal to sixteen hundred आ गया, तो सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, तो एक्स की वैल्यू आ गई हंड्रेड। तो अगर एक्स की वैल्यू हंड्रेड आ गई तो अभी हमने बोला कि उसकी लेंथ जो वो थ्री एक्स है और ब्रेड्थ जो वो फाइव एक्स है। अगर एक्स हंड्रेड है तो three multiply by hundred, three hundred, अगर एक्स जो हंड्रेड है तो five multiply by hundred, five hundred, ये लेंथ है और ये जो वो हमारी ब्रेड्थ है। अब इसने वो हम एरिया निकालते थे क्योंकि इसने बोला टेन स्क्वायर मीटर, तो एरिया की तो एरिया का तो यहाँ पे काम है, तो एरिया निकालना पड़ेगा पहले। तो अगर मैं एरिया बोलूँ तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ, तो थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव हो गया फिफ्टीन, दो जीरो इसमें है, दो इसमें है, चार जीरो हो गए, एक दो तीन चार, तो ये बन गया मेरे ख्याल से one lakh fifty thousand, one lakh fifty thousand जो वो इसका एरिया हो गया। अब इसने बोला है कि एक square sorry ten square metre का जो वो हमने निकालना है कॉस्ट, तो एक स्क्वायर मीटर की जो कॉस्ट है वो इसने बताई है कि टेन रुपीज़ है, ठीक है, वो उसने बताई है टेन पर स्क्वायर मीटर लिखा है रुपीज़ टेन, तो पंद्रह पंद्रह हज़ार कहाँ चला गया क्वेश्चन, यस पंद्रह हज़ार। अच्छा इसका एरिया जो वो कितना आ रहा है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री ज़ा, हाँ ठीक है फिफ्टीन ही है तो आ रहा है, फिफ्टीन थाउजेंड ही तो आ रहा है। तो यहाँ पे जो वो फिफ्टीन थाउजेंड था ना, तो फिफ्टीन थाउजेंड अगर एक स्क्वायर मीटर की जो वो टेन रुपीज़ है तो फिफ्टीन थाउजेंड की कितनी हो जाएगी, फिफ्टीन सॉरी फिफ्टीन थाउजेंड नहीं वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, तो एक दो चार जीरो पहले से थी, पाँच जीरो आ जाएगी, ठीक है, तो पाँच जीरो आ गई तो मेरे ख्याल से ये बन जाएगा फिफ्टीन लाख, फिफ्टीन लाख मतलब कि फिफ्टीन के आगे फाइव जीरोस, तो फिफ्टीन आगे फाइव जीरो जो वो हमारा एक ही ऑप्शन है फिफ्टीन, देखिए तो B will be the right answer. अब इसमें ऐसा है कि आपने जो वो जैसे आपको पता चला फिफ्टीन जो वो आ रहा है, आप जल्दी से ऑप्शन में जो वो देख लीजिए कि फिफ्टीन कहाँ पे है, उसको टिक करिए जल्दी से, क्योंकि और तो नाइनटीन है, यहाँ पे ट्वेंटी वन है, यहाँ पे एटीन है, तो ये तो नहीं होने वाला, ठीक है। तो इसलिए जो वो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, काफ़ी थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन था, ठीक है, आ, लेकिन ईजी था, इसमें ज़्यादा था नहीं कुछ भी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है मुझे। ए बी और सी एक रकम को जो वो आपस में जो वो बांट देते हैं, ठीक है। जैसे मान लो मैंने जो वो पाँच सौ रुपये है मेरे पास, मैंने जो वो सौ रुपये किसी को दे दिए, किसी को मैंने दो सौ रुपये दे दिए, कितना होगा तीन सौ, और एक को मैंने और को दो सौ रुपये दे दिए। तो ये जो वो रेशो दी गई है, तो रेशो में जो वो यहाँ पे लिखा है कि divide an amount amongst themselves in the ratio of four ratio seven ratio nine में जो वो बांट दिया। अगर बी का हिस्सा, अच्छा बी का हिस्सा जो वो गिवन है, बी का हिस्सा जो वो आपको यहाँ पे दिया है two nine eight nine, what is the total amount. ये काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए इसमें सीधा सा लॉजिक जो आपने ये लगाना है कि A ratio B ratio C का जो वो रेशो जो वो कितने दी है इसने, इसने बोला है four ratio seven ratio nine, A given है हमारे पास, ठीक है। क्योंकि हमें पता नहीं है तो इसको मान लिया मैंने फोर एक्स और इसको मान लिया मैंने सेवन एक्स और इसको मान लिया मैंने नाइन एक्स, बस एक्स की वैल्यू मिल जाए एक बार। तो इसने जो वो बी का, बी का जो भी जितने भी पैसे बांटे वो जो वो गिवन है टू नाइन एट नाइन। तो अगर बी का गिवन है तो बी के लिए जो वो रिस्पेक्टिवली बोला है तो यहाँ पे सेवन एक्स जो वो बी के बराबर हो जाएगा, क्योंकि बी के लिए जो वो रेशो सेवन है मतलब सेवन एक्स है। तो अगर मैं यहाँ से सेवन एक्स की वैल्यू निकालूँ, सेवन एक्स हो जाएगा टू नाइन एट नाइन, अगर मैं यहाँ से एक्स निकाल लूँ तो ये सेवन से डिवाइड हो जाएगा, तो ये आ जाएगा मेरे ख्याल से seven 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 four ज़ा ट्वेंटी एट, तो यहाँ पे आएगा फोर, फिर आ जाएगा यहाँ पे सेवन टू ज़ा फोर्टीन और यहाँ पे सात सेवन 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 या सेवन सेवन फोर टू सेवन। तो एक्स की वैल्यू आएगी फोर टू सेवन। अगर एक्स की वैल्यू फोर टू सेवन है तो इसने टोटल अमाउंट पूछा है, हमने तो उनको बांट दिया है, तो हम जो वो four x plus seven x plus nine x को टोटल अमाउंट प्लस करके जो वो निकाल सकते हैं। एक्स की वैल्यू आ चुकी है अब, तो फोर और सेवन कितना होता है इलेवन, इलेवन और नाइन कितना होता है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी एक्स, इलेवन और नाइन जो वो ट्वेंटी एक्स होता है, यस ट्वेंटी एक्स होता है। तो ट्वेंटी एक्स आ गया और एक्स की वैल्यू मुझे पता है फोर टू सेवन है। देखिए तो टोटल अमाउंट आया ट्वेंटी एक्स और टोटल एक्स की वैल्यू हमें पता है तो ट्वेंटी एक्स की वैल्यू है फोर और टू सेवन, तो ए आ जाएगा मेरे ख्याल से टू से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन टू जो फोर्टीन फोर फाइव और यहाँ पे आ जाएगा एट और zero, eight five four zero, eight five five four zero जो वो बी में है, तो B will be the right answer, ठीक है। ये काफ़ी जो रेसो वाले क्वेश्चन है ना वो मुझे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगते हैं। आप बताइए कि क्या आपको जो ये क्वेश्चन कैसे लगे रेसो वाले, ठीक है। अ, बाकी क्वेश्चन जो वो मुझे लगता है कि वीडियो लंबा हो चुका है, अभी तो वैसे पाँच मिनट है, लेकिन अ, बाकी यहाँ से जो वो हम लोग जो वो नेक्स्ट पार्ट में ही डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट से। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, आपको जो वो हर एक क्वेश्चन में एक कंसेप्ट जो वो सीखने को मिल रहा है। हालांकि आज तो हमने रेसो वाले ही क्वेश्चन किए, लेकिन रेसो वाला एक टॉपिक भी जो वो अगर आप एक दिन में कवर करते हो, आपको जो वो जैसे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो वो कम से कम आप जो वो दस दस जो वो डेली डिस्कस किया करें, अपने लिए एक अलग जो वो टाइम निकालें। मैं वो तो बोलता हूँ टू आवर्स का जो वो अलग से टाइम निकालें अपने लिए, उसमें जो आपने वो प्रैक्टिस नहीं करनी है। अगर आप जो वो कहीं पे भी जो वो कोचिंग में जाते हैं या स्कूल में पढ़ते हैं, वो वाला नहीं, वो तो आपको अलग करना है। टू आवर जो वो इसके लिए अलग निकालिए, sainik_school या नवोदय जो भी आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, जो भी एंट्रेंस एग्ज़ाम आप दे रहे हैं, दो घंटे जो वो डेली निकालिए, उसमें जो वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को डिस्कस करिए, ठीक है। तो उसमें हर एक टॉपिक, जैसे हमने जो आज रेशो वाला पढ़ा, इनको नोट करिए कि क्वेश्चन को कि कैसे कैसे सॉल्व हो रहे हैं। फिर जो वो अपने दिमाग में जो वो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि ऐसे क्वेश्चन तो हम लोग कर लेंगे बहुत आराम से। देखिए कॉन्फिडेंस तभी आता है जब जब वो क्वेश्चन सॉल्व होता है, ठीक है। जब क्वेश्चन सॉल्व होता है तभी कॉन्फिडेंस आता है, और कॉन्फिडेंस जो वो आपके अंदर रहना बहुत ज़रूरी है। Okay, thank you, bye bye, good night.